Hello friends, tech YouTuber में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में groww एप्लीकेशन में आप फ्यूचर एंड ऑप्शन इनेबल करना चाहते हैं। जैसे देखते हैं नीचे आपको शो करेगा f&o, मतलब future and option activate करना चाहते हैं, बिल्कुल आसान तरीके से कर सकेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से आ जाएगा activate f&o, मतलब future and option activate करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा और कैसे करते हैं, आज की इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस में आपको लाइव दिखाएंगे। जैसे इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपका शो कर देगा, जो देखते हैं इस बैंक स्टेटमेंट, यहाँ से सैलरी स्लिप और यहाँ से आईटीआर फाइल करते हैं तब यहाँ से आप देखते हैं फॉर्म सोलह बी और यहाँ से देखते हैं D P, D P transaction, देखते हैं होल्डिंग शेयर का स्टेटमेंट। आप जैसे आप इसमें से पांच ऑप्शन में से आपको एक आप जो था देना पड़ेगा जो स्टेटमेंट। तो फिर आप अपना जो था सबसे बेस्ट तरीका दो तरीका है। जैसे फिर यहाँ से फर्स्ट वाला बैंक स्टेटमेंट देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, नहीं तो फिर यहाँ से सबसे नीचे जैसे आप अपने groww एप्लीकेशन में दो हज़ार से चार हज़ार के बीच में शेयर बाई किए होंगे तो उसका जो था स्टेटमेंट आप इसमें ऐड कर कर लगा सकते हैं। जैसे ऊपर में देख सकते हैं फ्रेंड, हमारा जो था ऊपर में प्रोफाइल है, जैसे अपने प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से देखते हैं रिपोर्ट का ऑप्शन है। जैसे फ्रेंड रिपोर्ट ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे रिपोर्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो फ्रेंड आप कभी भी अपने शेयर को होल्ड कर देते हैं, आप बाई करने के बाद सेल करते हैं, मैक्सिमम दो हज़ार से अधिक होगा तो आपका जो था स्टेटमेंट यहाँ से आपको डीमेट अकाउंट पर डीमेट रिपोर्ट ऑप्शन पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ से डाउनलोड ऑप्शन पर जैसे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से आपका शो कर देगा। जो देखते हैं यहाँ से आपका जो था ऊपर में डिटेल दे देगा और नीचे जितने शेयर बाई किए होंगे मैक्सिमम दो से चार हज़ार दस हज़ार के बीच में, उससे अधिक होगा दो हज़ार से अधिक, तो इससे क्या होगा फ्रेंड, यही आप अपना जो था स्टेटमेंट आप अपलोड कर दीजिएगा। जैसे देखते हैं हम अपना जो था बैंक का स्टेटमेंट ऐड करना चाहते हैं, जैसे बैंक स्टेटमेंट ऐड करेंगे तो इसमें कौन सा आपका बैंक ऐड है, बैंक है लिंक, उसका स्टेटमेंट डालने के लिए यहाँ से आपको देखते हैं हमारा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, तो इसका हम सेलेक्ट कर लेंगे। और फ्रेंड होता है क्या कि जैसे आप पीडीएफ अपलोड करते हैं तो उसमें प्रोटेक्ट पासवर्ड लगा रहता है, तो कभी भी आप अपना जो होता है पीडीएफ फाइल जो होता है अपलोड करें, जो होता है इसे फ्यूचर एंड ऑप्शन में जो होता है f&o में, तो फ्रेंड इसमें आप अपना जो होता है पासवर्ड ना लगे उसको अनलॉक करके करना चाहिए। इससे क्या होगा कि आपका फेल नहीं होगा और फ्यूचर एंड ऑप्शन activate बहुत आसान तरीके से हो जाएगा। जो देखते हैं जैसे हम कंफर्म ऑप्शन पर क्लिक किए हैं तो हमारे देखते हैं इस तरह से ओटीपी आ चुका आएगा। जो देखते हैं यहाँ से देखते हैं enter OTP auto bank detail के लिए आपको यहाँ से इस तरह से आएगा। तो यहाँ से आपको ऑटोमेटिक जैसे ओटीपी आती है तो यहाँ से आपका फ़ोन डिटेक्ट कर लेगा या आप ओटीपी आपको इंटर करना है। जैसे इंटर करेंगे उसके ऊपर से यहाँ से देखते हैं प्रोसीड ऑप्शन है, नीचे आपको शो कर देगा। प्रोसीड ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आपको सही रहेगा तो प्रोसीड ऑप्शन पर जैसे क्लिक करेंगे तो तुरंत आपका रीड कर लेगा आपका फ़ोन। उसके ऊपर से फिर यहाँ से आपका शो कर देगा। जो देखते हैं अपलोड बैंक स्टेटमेंट सिक्स मंथ, मतलब आप महीने में दस हज़ार से अधिक लिमिट किसी पर ट्रांसफ़र, दस हज़ार से अधिक ट्रांसफ़र किए होंगे और आपको दस हज़ार खाते में कोई भेजा होगा, उसका स्टेटमेंट आपको करना है, जैसे आपके एक महीने का। इससे क्या होगा फ्रेंड कि आपका जो होता है फ्यूचर एंड ऑप्शन जो होता है इनेबल हो जाएगा, activate हो जाएगा और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो देख सकते हैं यहाँ से फ्रेंड हमारा जो होता है यहाँ से स्टेटमेंट डाउनलोड हो करने के लिए हम अपना जो होता है अपना स्टेटमेंट डाउनलोड कर चुके हैं। और आप स्टेटमेंट डाउनलोड करने का नहीं सही तरीका बताया, योनो एस बी I download कर सकते हैं, नेट बैंक नेट बैंकिंग कर सकते हैं। जैसे आपका कोई भी बैंक होगा, जैसे पंजाब नेशनल बैंक, तो पी एन बी वन एप्लीकेशन से डाउनलोड कर लीजिएगा। जैसे देखते हैं यहाँ से हम अपना जो था स्टेटमेंट डाउनलोड करने के बाद अलाउ ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो हमारा कहाँ फाइल है बैंक स्टेटमेंट का, तो यहाँ से आप यहाँ से देखते हैं इस वक्त जैसे हमारा पीडीएफ है तो पीडीएफ में हमारा जो था इसमें एड नहीं, पासवर्ड नहीं लगा है, तो आपका पासवर्ड नहीं लगेगा, लगा रहेगा तो बहुत आसान तरीके से activate हो जाएगा। मैं शुरू में भी बोला हूँ फ्रेंड, आप यहाँ से ध्यान देख लीजिए, ध्यान दीजिएगा। तो देख सकते हैं हम क्लियरली हम अपना ऐड कर रहे हैं, तो आप भी अपना यहाँ से ओपन करके पहले देख लीजिएगा जो आपका पीडीएफ ऐड है, इसमें जो आपका कोड रहेगा पीडीएफ का, यहाँ से इस तरह से आपको सीरियल देख लीजिए है। उसके पास फिर से आपको ओपन वही वो आपको ओपन करना है। जैसे ही ओपन करेंगे तो आपका सही रहेगा, तुरंत ओपन हो जाएगा, तो पासवर्ड नहीं लगेगा रहेगा। तो यहाँ से जैसे ही groww एप्लीकेशन के फ्यूचर एंड ऑप्शन का एक्टिवेशन में आपका जैसे कंप्लीट रिव्यू जाएगा, चौबीस घंटे में आपका activate हो जाएगा, जब आपका जो था पीडीएफ सही रहेगा, जैसे उसमें पासवर्ड नहीं लगा रहेगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड हमारा यहाँ से अपलोडिंग सक्सेसफुल हो चुका है और यहाँ से देखते हैं अनलॉक रिक्वेस्ट रिसीव हो चुका है और यहाँ से चौबीस घंटे के लिए आपको वेट करना पड़ेगा और आपका रिक्वेस्ट प्रोसेसिंग में चला गया है। और जैसे ही आपका जो होता है फ्यूचर एंड ऑप्शन का रिक्वेस्ट प्रोसेसिंग में जाएगा, आपको कुछ करना, कुछ नहीं करना, आपको यहाँ से देख सकते हैं एक्सप्लोर फ्यूचर एंड ऑप्शन का ऑप्शन है, इस पर जैसे क्लिक करेंगे डायरेक्ट आप अपने जो है groww एप्लीकेशन के होम स्क्रीन पे आ जाएंगे। जैसे होम स्क्रीन पे आएंगे तो फ्रेंड आपका जो होता है पूरा डिटेल में आपको activate करने का ऑप्शन जो होता है हट जाएगा। जो देखते हैं यहाँ से हम बैक हो चुके हैं, जैसे बैक होंगे उसके पास फ्रेंड हमारा यहाँ से शो कर रहा है। आप यहाँ से देखते हैं हमारा बैक करने का ऑप्शन और एक फ्यूचर एंड ऑप्शन वहाँ से हट चुका है और हमारा जो होता है क्लिक करने का ऑप्शन नहीं दे रहा है। तो इस तरह से फ्रेंड आप अपने जो होता है groww एप्लीकेशन में फ्यूचर एंड ऑप्शन का activate का रिक्वेस्ट यहाँ से कर सकते हैं सक्सेसफुल, और आपका कुछ टाइम बाद आपको activate हो जाएगा। तो फ्रेंड ये तरीका कैसा लगा comment में ज़रूर बताएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा।